तो हम जानते हैं कि expiry जो होता है उसमें जो वॉलेटिलिटी होती है मार्केट की वो थोड़ी अलग होती है। मतलब और दिन जो मार्केट चलता है और expiry day के दिन जो मार्केट चलता है वो थोड़ा अलग होता है, उनमें volatility थोड़ी अलग होती है। तो यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ आपको दो ऐसे indicators जिसकी मदद से आप expiry day के दिन ट्रेड कर सकते हो, चाहे वो बैंक निफ्टी की expiry हो, चाहे वो निफ्टी की expiry हो, चाहे फिन निफ्टी की expiry हो, ठीक है। तो ये जो strategy है इसमें आपको बैंक निफ्टी और निफ्टी का चार्ट नहीं यूज करना है, उसकी जगह पर आपको ऑप्शंस के चार्ट यूज करना है, ठीक है। जैसे अभी मार्केट चल रहा है 22,464 पे, आपको क्या करना, आपको एट द मनी कॉल और एट द मनी पुट आपको ऐड करना है और उसके हिसाब से आपको ट्रेड करना है और स्टॉप लॉस भी आपका उसी के हिसाब से होगा। तो यहाँ पर जो हमारा टाइम फ्रेम होगा वो होगा थ्री मिनट्स। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर ये जो लेआउट वाला जो बॉक्स है उस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर जो सेकंड नंबर पे है इस पर क्लिक करूंगा ताकि ये मेरा कॉलम बना करके दे दे, ठीक है। एक ये हो जाएगा और एक ये हो जाएगा, ठीक है, दो हो गए मेरे। यहाँ पर मैं पहले वाले पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे मैं सेलेक्ट करूंगा निफ्टी 22,500 का कॉल, ठीक है। अभी जो नेक्स्ट expiry है वो है फोर्थ अप्रैल, तो ये हम ऐड कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर सिक्सटी फोर रुपीज पे चल रहा है अभी ये, और यहाँ हम एक और ऐड करेंगे इसके बगल में निफ्टी 22,400 का पुट, ठीक है। एक हमने ऐड किया कॉल, जो हमारा एट द मनी कॉल है वो, और यहाँ पर हमने एक ऐड किया पुट, जो एट द मनी पुट है वो, ठीक है। अगर मार्केट 22,460, 470, 480 इसके आसपास चल रहा है तो आपको क्या करना है, आपको 500 का कॉल लेना है। मतलब इमीडिएट जो कॉल होगा आगे वाला उसमें आपको कॉल लेना है और पुट जो लेना है वो प्रीवियस वाला लेना है। मतलब 22,460 चल रहा है तो 22,400 का आपको पुट ले लेना है, ठीक है। तो ये आप समझ गए होंगे कि आपको कॉल और पुट कैसे ऐड करना है, मतलब प्रीमियम कैसे ऐड करने हैं। अब मैं बताता हूँ आपको कि वो कौन से indicators हैं जिनकी मदद से हम ट्रेड करेंगे। तो यहाँ पर हम indicator सेक्शन में आएंगे और यहाँ पे हम सर्च करेंगे वीवैप। जो हमारा पहला indicator है वो है वीवैप, ठीक है। इसमें मैंने ऐड कर लिया और यहाँ पे भी मैं ऐड कर लूँगा वीवैप। दोनों में मुझे सेम indicators यूज करना है, ठीक है। ये रहा कॉल और ये रहा पुट, और दोनों में मैंने वीवैप ऐड कर लिया है। उसके बाद मैं एक और indicator यहाँ पर ऐड करूँगा, उसे हम कहते हैं ओपन इंटरेस्ट, ठीक है। ये indicator मैं ऐड करूँगा, यहाँ पर भी मैं यही करूँगा ओपन इंटरेस्ट, ठीक है। आपको दोनों जगह सेम indicator यूज करना है, ठीक है। Open interest, open interest, VWAP, VWAP, ठीक है। अब आपको बाई और सेल कैसे करना है ये मैं अभी बताता हूँ आपको, ठीक है। इन indicators में आपको कुछ सेटिंग्स नहीं करनी है, जो सेटिंग्स ऐसे डिफॉल्ट रहेंगी वही आपको रखना है, ठीक है। तो आइए अब जानते हैं कि ये indicators आपको यूज कैसे करना है। तो सबसे पहला जो रूल होगा बाइंग के लिए वो होगा कि वीवैप, ठीक है। अगर आपका प्राइस वीवैप के ऊपर है तो आपको बाइंग के साइड जाना है, ठीक है। अगर कॉल साइड के ऊपर है वीवैप का प्राइस तब आप बाइंग के लिए जा सकते हो, ठीक है। ये पहला रूल है। अगर आपका पुट साइड का वीवैप के ऊपर है प्राइस तो आप पुट साइड में बाइंग के लिए जा सकते हो। ये पहला रूल हमारा फुलफिल हो गया। अब है ओपन इंटरेस्ट।
इसको ध्यान से सुनना है आप, ठीक है। ओपन इंटरेस्ट का यूज हमारा सबसे ज़्यादा यहाँ पे होगा, क्योंकि वीवैप पे तो हम इजीली ऐसे पता लगा सकते हैं कि वीवैप के ऊपर है प्राइस के नीचे है, बट ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर हमें डेटा देखना पड़ेगा कि ओपन इंटरेस्ट हमें क्या कह रहा है। तो मैंने बता रखा है पहले, अभी भी बता देता हूँ कि अगर कॉल साइड का ओपन इंटरेस्ट अगर ज़्यादा है, इंक्रीज हो रहा है, तो वहाँ पे रेसिस्टेंस बिल्ड हो रहा है कॉल साइड का, ठीक है, मतलब वहाँ पे हमें कॉल साइड नहीं जाना है। और अगर पुट साइड का ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब है कि वहाँ पर सपोर्ट ज़्यादा बन रहा है, मतलब वहाँ पर हमें क्या है, वहाँ पे हमें पुट साइड नहीं जाना है, वहाँ पे हमें कॉल साइड जाना है, ठीक है। अगर रेसिस्टेंस बन रहा है तो हमें पुट लेना है, और अगर सपोर्ट बन रहा है तो हमें कॉल लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हम कि जब कॉल राइटर्स इंक्रीज हो रहे हैं तो प्राइस जो है वो नीचे की ओर आ रहा है, और यहाँ पर जब पुट राइटर्स नॉर्मल है, मतलब ओपन इंटरेस्ट नॉर्मल है, तो देखो प्राइस कुछ नहीं कर रहा है, प्राइस एक ही जगह पे है। तो हमारा सेकंड जो रूल है वो यही है। तो अब मैं फिर से आपको बता देता हूँ कि दो रूल्स कौन-कौन से हैं। तो पहला जो रूल है कि आपका जो प्राइस होगा वो वीवैप के ऊपर होना चाहिए, ठीक है। जो सेकंड रूल है वो है कि जो ओपन इंटरेस्ट है वो डाउन साइड में होना चाहिए, ठीक है, अप ट्रेंड में नहीं होना चाहिए, डाउन ट्रेंड में होना चाहिए। अगर यहाँ पर प्राइस वीवैप के ऊपर चला जाता है, ठीक है, यहाँ पर कॉल का प्राइस अगर वीवैप के ऊपर चला जाता है, यहाँ पर कैंडल अगर वीवैप के ऊपर क्लोज कर देता है, और अगर इस टाइप का मेरा जो ओपन इंटरेस्ट है कॉल साइड का जो डिक्रीज हो रहा है वो अगर ऐसे डिक्रीज होगा तो मैं यहाँ पर बाइंग साइड चला जाऊँगा। वैसे ही अगर पुट साइड है, अगर पुट साइड वीवैप के ऊपर है प्राइस और यहाँ पर अगर मेरा जो ओपन इंटरेस्ट है वो नीचे की ओर ऐसे जा रहा है, तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर पुट का ट्रेड लूँगा। और यहाँ पर एक और तरीके से आप कंफर्म कर सकते हो कि आप ट्रेड सही ले रहे हो कि नहीं। वहाँ पे आपको ध्यान देना है कि अगर वीवैप का प्राइस दोनों साइड का अगर ऊपर है, ठीक है, अगर मान लो कैंडल कॉल साइड का भी ऊपर है वीवैप के ऊपर और पुट साइड का भी ऊपर है वीवैप के ऊपर, तो आपको ऐसे में ट्रेड नहीं करना है। मतलब यहाँ पर क्या होगा, मार्केट साइडवेज होगा और आपका टाइम डिके होगा और आपका प्रीमियम खाएगा केवल, ठीक है। और वैसे ही अगर वीवैप के नीचे दोनों साइड का प्राइस है, जैसे कॉल साइड का भी है पुट साइड का भी है, तो आपको यहाँ पर भी ट्रेड नहीं करना है। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं हम, कॉल साइड का भी नीचे है और पुट साइड का भी नीचे है, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, शांति से बैठ सकते हो, यहाँ पर आपको ट्रेड नहीं करना है। और एक और बात मैं बता दूँ कि expiry के दिन ये बहुत बढ़िया काम करेगा, ठीक है। यहाँ पर आज के दिन आप देख रहे होगे नॉर्मल चल रहा है, बट expiry के दिन देखोगे तो ये indicator बहुत बढ़िया काम करेगा आपका। यहाँ पर expiry के दिन आपको एक से दो ट्रेड बहुत बढ़िया देता है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर अगर साइडवेज रहेगा तो आपको ऑटोमेटिक यहाँ पे बता देगा कि आपको नहीं जाना है, दोनों साइड आपका वीवैप के नीचे या ऊपर प्राइस होगा, ठीक है। और आपको ये डेटा भी देखना है, ओपन इंटरेस्ट डेटा। अगर ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है जिस साइड, उस साइड रेसिस्टेंस बिल्ड हो रहा है। अगर ओपन इंटरेस्ट का डेटा अगर कॉल साइड ज़्यादा है, ठीक है, तो आप कॉल साइड का ट्रेड मत लेना, और अगर पुट साइड ज़्यादा है तो आप पुट साइड का ट्रेड मत लेना, ठीक है। मतलब ओपन इंटरेस्ट डेटा जिस साइड कम हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, आपको उसी साइड का ट्रेड लेना है। तो ये जो दो रूल्स हैं ये आपको फॉलो करने हैं। और expiry day जो होता है उस दिन आपने देखा होगा कि गामा जो ब्लास्ट करता है तो बहुत तेज़ी से जो प्रीमियम के प्राइसेस होते हैं वो ऊपर और नीचे जाते हैं, ठीक है। तो उसी का आपको फ़ायदा लेना है। आप क्या कर सकते हो, आप ये जो indicator है वो सुबह से 9:15 से ही लगा सकते हो, बट क्या है इसका यूज आप 12 के बाद करना, तब ये बहुत बढ़िया काम करेगा, क्योंकि वहाँ पर क्या होता है प्राइस की volatility वो बढ़ जाती है, ठीक है, बहुत तेज़ी से प्राइस बढ़ने लगता है और ये जो ओपन इंटरेस्ट का काम होता है वो वहाँ से स्टार्ट होता है ज़्यादा बेटर तरीके से। तो ये जो दो रूल्स मैंने बताए इसको आपको बहुत तरीके से समझना है और इसको फॉलो करना है, ठीक है। तो ये रहा एक strategy जिसको आप यूज कर सकते हो expiry day के दिन, चाहे आप बैंक निफ्टी में यूज करो चाहे आप निफ्टी में यूज करो, आप किसी में भी यूज कर सकते हो ये, ठीक है। और यहाँ पर आपको प्रीमियम के प्राइसेस भी सही तरीके से चूज करने हैं, क्योंकि बहुत लोग क्या करते हैं प्रीमियम के प्राइसेस सही तरीके से नहीं चूज करते हैं। इसके लिए मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा कि आपको कैसे प्रीमियम के प्राइसेस चूज करने चाहिए बेटर तरीके से। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को। Thank you so much guys.